हाँ तो बच्चों, चलो आज हम लोग पढ़ते हैं पाठ चौदह, चालाक लोमड़ी। यहाँ पे ये चित्र दिया हुआ है और इस चित्र की एक कहानी दी हुई हुई है, लोमड़ी और कौवा की कहानी है इसमें। चलिए पढ़ के देखते हैं। एक जंगल में एक लोमड़ी रहती थी, वह बहुत चालाक थी। एक दिन वह बहुत भूखी थी तो जंगल में कुछ खाने के लिए ढूँढने निकली। बहुत ढूँढने पर उसे कुछ नहीं मिला। तभी उसकी निगाह एक पेड़ पर बैठे कौवे पर पड़ी। कौवे के मुँह में रोटी का टुकड़ा था, जिसे देख लोमड़ी के मुँह में पानी आ गया। वह कौवे से रोटी लेने का उपाय सोचने लगी। वह जानती थी कि कौवे की आवाज़ बहुत कड़वी थी और उसे गाना एकदम नहीं आता था। फिर भी कौवे को गाना बहुत पसंद था। लोमड़ी ने कौवे की प्रशंसा करते हुए कहा कि कौवे भाई, मैंने सुना है कि तुम बहुत सुरीला गाते हो। मैंने तुम्हारा गाना कभी नहीं सुना। क्या मुझे तुम गाना नहीं सुनाओगे? कौवा बेवकूफ़ था। अपनी प्रशंसा सुनकर वह इतना खुश हुआ कि वह यह भूल गया कि उसकी चोंच में रोटी है। जैसे ही उसने काव काव शुरू किया, मुँह खोलते ही रोटी ज़मीन पर गिर गई। लोमड़ी तो यही चाहती थी। वह झट से रोटी उठाकर भाग गई। कौवा अपनी मूर्खता पर पछताने लगा। ठीक है, समझ गए इस कहानी को? तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिली? देखिए यहाँ पे दिया है, इससे हमको क्या सीख मिली? हमें यह सीख मिलती है कि हम अपने आप पर घमंड नहीं करना चाहिए। क्या सीख मिली? हमें अपने आप पर कभी भी घमंड नहीं करनी चाहिए, झूठी प्रशंसा पसंद नहीं करनी चाहिए और हर काम हमें सोच समझ कर करना चाहिए, नहीं तो लोमड़ी की तरह हमें कोई भी मूर्ख बना सकता है। ठीक है, इस कहानी से हमें यही सीख मिली कि एक तो मुझे अपने आप पे कभी भी घमंड नहीं करनी चाहिए, जैसे कौवे को अपने आप पे घमंड था और बोल रहा है। कोई भी काम हमें सोच समझ कर करना चाहिए। अगर सोच समझ कर हम कोई काम नहीं करेंगे तो जैसे लोमड़ी ने कौवे को बेवकूफ़ बनाया, वैसे ही मुझे भी कोई बेवकूफ़ बनाने के लिए खड़ा हो जाएगा। ठीक है, इस पाठ से हमें यही सीख मिली। चलिए अब हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। बाय।